प्रिय छात्रों, नमस्कार। एनसीईआरटी गणित कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। हम लोग प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन का प्रश्न क्रमांक चार कर रहे हैं, जिसमें हमें दिया गया है 636 योग प्राप्त करने के लिए Samantar shreni 9, 17, 25 डैश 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 के कितने पद लेने चाहिए। तो ये क्वेश्चन जैसे ही एग्जाम में आएगा, सबसे पहले आपको ये देखना है कि यहाँ पर हमें Samantar shreni दी गई है। तो आइए सबसे पहले हम इसी को लिख लेते हैं। हम लिखेंगे दी गई Samantar shreni और इस तरीके से लिख लेना है। अब आपको Samantar shreni लिखने के बाद इसका प्रथम पद और सार्वंतर निकाल लेना है। तो प्रथम पद तो वही कहलाता है जो पहले नंबर पर लिखा है। तो यहाँ पर जो प्रथम पद है वो 9 है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्रथम पद ए से दर्शाते हैं और ये है सबसे पहले लिखा है 9, तो यहाँ पर आप लिखेंगे 9। ये हो जाएगा प्रथम पद। इसके बाद आपको सार्व अंतर निकालना है, तो आप लिखोगे सार्व अंतर। इसे हम डी से दर्शाते हैं, कॉमन डिफरेंस बोला जाता है इसे। और सार्वंतर जो है ये दूसरे नंबर के पद में से आपको पहले नंबर का पद घटा देना है। इसका मतलब ये है कि हम 17 में से घटा देंगे 9, तो यहाँ पर आपको सार्वंतर मिलेगा। तो ये जो मिलेगा 17 में से 9 जाएँगे तो आपको मिल जाएगा 8। तो यहाँ पर प्रथम पद आपका 9 हो चुका है और सार्वंतर 8। इतना आपको केवल Samantar shreni देख के ही करना है। जैसे ही आप Samantar shreni का इतना काम कर लेते हैं तो अब आप क्वेश्चन को और ध्यान से पढ़ते हैं। जब भी आपको Samantar shreni दी हो तो उसमें कंपलसरी ये हो जाता है कि हम प्रथम पद और सार्वंतर तो कम से कम निकाल ही लेते हैं। इसके बाद हम क्वेश्चन पढ़ते हैं तो उसमें दिया गया है कितने पद लेने चाहिए, कितने पद यानी एन का मान हमसे पूछा गया है। जब भी आपको क्वेश्चन में लिखा हो कितने पद इस तरीके से, तो वो एन का मान ही आपसे पूछा गया है। और हमें 636 भी दिया गया है, तो ये जो 636 है ये योग दिया गया है, इसके बाद में लिखा है योग, इसलिए ये जो योग है ये 636 हमें दिया गया है, इसलिए एस एन का मान जो है वो 636 हमें दिया गया है। तो हम लिखेंगे चूँकि एस एन बराबर हमें दिया गया है 636, क्योंकि योग लिखा है क्वेश्चन में, आपको ध्यान से देखना है यहाँ पर क्वेश्चन में क्या लिखा है, योग। तो इसका मतलब होता है कि जो 636 है ये योग है, और योग को हम काहे से दर्शाते हैं, तो यहाँ पर एस एन बराबर 636 हम लिख सकते हैं, क्योंकि योग को हम एस एन से दर्शाते हैं। अब एस एन जो है इसका फॉर्मूला आप लोगों को याद होना चाहिए, इसके पहले मैंने आपको बताया भी है। तो फॉर्मूला होता है एन बटे दो Two a plus n minus one into d, ये आपका फॉर्मूला है एस एन का, और यहाँ पर हम लिखेंगे 636। तो इस तरीके से ये एस एन हो जाता है। अब यहाँ पर हमें एन का मान ज्ञात करना है, लेकिन हम ए और डी के मान ऊपर से देख के रख सकते हैं। तो चलिए रख देते हैं। तो एन बटे दो अभी ज्यों का त्यों रहेगा, ब्रैकेट दो और ए का मान ये लिखा है यहाँ पर, तो आप यहाँ पर ब्रैकेट में नौ रखेंगे। फिर ऊपर प्लस लगा है तो आपको यहाँ पर भी प्लस लगा देना है। फिर n minus one, तो चूंकि n का मान ज्ञात करना है इसलिए n minus one ज्यों का त्यों और d का मान फिर से यहाँ पर आठ, तो आपको यहाँ पर आठ रख देना है, ब्रैकेट कर देना है बंद, बराबर छः सौ छत्तीस। तो ये बनेगा। इसके बाद हम n बटे दो को ज्यों का त्यों, क्योंकि अंदर कैलकुलेशन करनी है तो n बटे दो हम ज्यों का त्यों लिखेंगे। साथ ही साथ नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा यहाँ पर, प्लस और आठ का गुणा इसमें दोनों में कर देंगे क्योंकि दोनों में ब्रैकेट लगा है, तो यहाँ पर आठ का गुणा n में होगा, फिर आठ का गुणा एक में हो जाएगा। चलिए कर देते हैं। आठ का गुणा n में करोगे तो कितना मिलेगा, आठ एन माइनस आठ का गुणा एक में करोगे तो आएगा आठ, बराबर आएगा छः सौ छत्तीस। आगे करते हैं इसको, तो यहाँ पर अट्ठारह में से आठ चले जाएंगे, तो अभी कैलकुलेशन अंदर और होनी है इसलिए इसको हम बाहर ही लिखेंगे। अट्ठारह में से आठ चले जाएंगे तो आपको मिलेगा दस प्लस आठ एन और ब्रैकेट कर देना है बंद, बराबर छः सौ छत्तीस। अब यहाँ पर हम यहाँ पर ये दो जो है कैंसिल करना चाहते हैं, तो इसके लिए हम ऊपर से दो कॉमन निकालेंगे। इन दोनों में दो का भाग चला जाता है, दस में भी चला जाता है दो का भाग और चार में आठ में भी चला जाता है। तो चलिए एन बटे दो ब्रैकेट यहाँ पर आपको दो कॉमन निकाल लेना है, तो इस ब्रैकेट दोनों से कॉमन निकाला है दो, इसलिए दो पंचे दस, यहाँ पर पाँच बार भाग चला जाएगा, प्लस दो चौके आठ, यहाँ पर चार बार चला गया और एन ज्यों का त्यों बराबर छः सौ छत्तीस, ये भी हम ज्यों का त्यों ही लिख देते हैं। अब यहाँ पर दो और दो कैंसिल हो जाएंगे तो यहाँ पर बचेगा एन और ब्रैकेट में आएगा पाँच प्लस चार एन, इस ब्रैकेट को बंद कर देते हैं, बराबर छः सौ छत्तीस। अब एन का हम गुणा कर देंगे आगे, तो पाँच का गुणा एन में होगा तो आएगा पाँच एन प्लस चार का गुणा एन में होगा चार एन का, तो संख्या का गुणा संख्या में होगा यानी चार और एन का एन में तो एन स्क्वायर।
तो यहाँ पर एन का गुणा पाँच में हुआ तो आया पाँच एन, फिर प्लस लगा है तो प्लस, और चार यहाँ पर कोई भी संख्या नहीं लिखी है तो एक मानी जाती है तो संख्या का संख्या में यानी चार एकम चार, और एन का एन में तो एन स्क्वायर बराबर छः सौ छत्तीस। इसके बाद ये जो 636 है इसका हम इस तरह पक्षांतर कर लेते हैं ताकि एक वर्ग समीकरण प्राप्त हो जाए और बराबर में जीरो प्राप्त हो। तो चलिए हम ये पाँच एन अभी ज्यों का त्यों लिख लेते हैं और ये चार एन स्क्वायर भी ज्यों का त्यों। ये प्लस का 636 इस तरफ आ जाएगा तो माइनस का 636 हो जाएगा और बराबर में जीरो बचेगा। अब ये जो प्लस का है इस तरफ आ चुका है, अब हम एन वर्ग वाला पहले लिख लेते हैं, जैसे चार एन वर्ग, फिर एन वाला लिख लेते हैं। तो ये पक्षांतर नहीं कर रहे हैं हम लोग, केवल व्यवस्थित ही कर रहे हैं। तो चार एन वर्ग यहाँ पर प्लस पाँच एन यहाँ पर माइनस छः सौ छत्तीस और बराबर आ जाएगा जीरो। अब हम यहाँ पर उभयनिष्ठ निकालेंगे या तोड़ेंगे तो गुणनखंड विधि और सूत्र विधि दोनों से कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर सूत्र विधि का इस्तेमाल करेंगे। तो सूत्र विधि के लिए ए का मान हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो ए बराबर आपको मिलेगा चार। ये जो पहला, पहली संख्या है ये ए का मान होता है, ये दूसरी जो संख्या होती है ये बी का मान, और ये पूरी संख्या सी का मान होती है। तो ए बराबर आपको मिलेगा चार और इसी तरीके से बी बराबर आपको मिलेगा पाँच और सी बराबर आपको मिलेगा माइनस छः सौ छत्तीस। इस तरीके से हम लिख सकते हैं। अब हम आगे लिखेंगे तो सूत्र लगाएंगे। सूत्र विधि का सूत्र होता है एन बराबर minus B plus minus under root B square minus four A C upon two A, ये होता है। चलिए इसको आगे कर लेते हैं। माइनस लिखा है तो सबसे पहले माइनस लिखना है। यहाँ पर ये बी लिखा है तो बी का मान कितना है पाँच, तो हम यहाँ पर रखेंगे पॉजिटिव के पाँच, प्लस माइनस है तो यहाँ पर आपको प्लस माइनस लगा देना है, under root B square, B का मान कितना है पाँच, तो आप यहाँ पर लिखोगे पाँच का वर्ग माइनस चार और ए का मान कितना है तो आंसर है ये भी चार ही है, और सी का मान माइनस छः सौ छत्तीस, तो हम यहाँ पर लिखेंगे माइनस छः सौ छत्तीस और ये रूट लगा देंगे और बटे में आ जाएगा टू ए, इसका मतलब टू, और ए जो है यहाँ पर हम देख लेते हैं ए का मान कितना है, तो ए का मान चार है। तो आगे बढ़ते हैं, minus five plus minus under root ये पाँच का वर्ग है तो पचम पच्चीस हो जाएगा, माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, और चार चौके सोलह और सोलह गुणित छः सौ छत्तीस तो ये आप डायरेक्ट भी कर सकते हो यहाँ पर। मैंने एक स्टेप और बढ़ा दिया है, चार दूनी आठ। चलिए कर देते हैं, ये एन के बराबर चल रहा है। तो एन बराबर आगे मिलेगा माइनस पाँच प्लस माइनस, इसको पच्चीस के साथ में जोड़ना है। तो चलिए पहले सोलह का गुणा कर लेते हैं छः सौ छत्तीस में। तो यहाँ पर आप गुणा करेंगे तो आपको मिलेगा दस हज़ार एक सौ छिहत्तर और बटे में आ जाएगा आठ। इसके बाद एन बराबर माइनस पाँच प्लस माइनस दस हज़ार एक सौ छिहत्तर और पच्चीस दोनों को जोड़ देते हैं तो ये हमें मिलेगा दस हज़ार दो सौ एक और बटे में आ जाएगा आठ। अब यहाँ पर दस हज़ार दो सौ एक जो है वो वर्गमूल होता है एक सौ एक का, तो हम यहाँ पर एक सौ एक लिख देंगे। और आप चाहें तो 101 गुणित 101 कर सकते हैं, तो जिससे आपको प्राप्त होगा दस हज़ार दो सौ एक। और यदि आप इससे भी तो फिर आप 100 का वर्गमूल देखेंगे कितना, 100 का वर्ग देखेंगे कितना होता है, उसके करीब है तो आप 101 का करेंगे एग्ज़ाम में, फिर 102 का करेंगे तो 101 में आपको मिल जाएगा। तो अप्रॉक्सीमेटली आपको लगाना होता है कि 100 का वर्ग कितना होता है, उसी हिसाब से ये कितना हो जाएगा, दस हज़ार के करीब है यानी 101। तो आप ये लगा लेंगे हिसाब, बटे में आ जाएगा आठ। अब एक सौ में में से अब चूँकि हम लोगों को प्लस माइनस करना है तो हम लिखेंगे धन चिन्ह लेने पर और एक बार लिखेंगे ऋण चिन्ह लेने पर। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं धन चिन्ह लेने पर। तो चलिए धन चिन्ह ले लेते हैं। तो माइनस पाँच प्लस एक सौ एक बटे आठ, तो एक सौ एक में से पाँच चले जाएंगे तो आपको मिलेगा छियानवे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्लस छियानवे क्योंकि प्लस की संख्या बड़ी थी और बटे आठ। तो बारह अट्ठे छियानवे होता है, इसलिए आपको एन का मान मिल जाएगा बारह। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं बारह। और यदि हम ऋण चिन्ह ले लेते हैं यहीं पर, तो ऋण चिन्ह लेने पर आपको मिलेगा यहाँ पर एन बराबर माइनस पाँच और ये माइनस करेंगे एक सौ एक और बटे में आ जाएगा आठ। तो एन बराबर ये आएगा एक सौ छः बटे आठ। तो एक सौ छः बटे आठ आएगा। तो ये माइनस जो है और ये चूँकि होगा क्योंकि ये जो है माइनस का है और पदों की संख्या ऋणात्मक नहीं होती, अतः श्रेणी में अब कितने पद हैं ये पूछा गया था। तो बारह पद कितने पद लेने चाहिए, तो हम यहाँ पर लिखेंगे अतः बारह पद लेने चाहिए। तो इस तरीके से ये सॉल्व हो जाएगा। Thank you.